वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का आज में बनाने वाली ही मिक्स सबजी, मूली, भटा, आलू और हरे हरे मेथी घनिय पत्ती डाल कर बिल्कुल सिंपल साधे कब मिर्च मसाले से गिना नाल मिर्ची डाले गुए जो खाने में बहुती तेश्टी और स्वाद बहुत अच्छा लगता है इसके लिए मैंने तीन-चार हरी मिर्च, लसून, एक चम्मच, जीरा, अब इसे हम सिल्वट्टे में पीसेंगे अब यहां पीस लिए हैं और छे साथ बड़ी भी डालेंगे रख्या की बड़ी है यह अब हम गेस पर कढ़ा ही चड़ाएंगे इसमें तेल डालेंगे हम यहां पर सर्जो तेल लिए हैं और बड़ी को हम अलका ब्राउन प्राइब करेंगे अब यहां प्राइब हो गया है अब इसमें प्याज डालेंगे इसके ब्राउन होने देंगे इसके बाद जो हम पीसे विये थे लसुन जीरा मिर्च वह डालेंगे अब यहां पर हम सबजी दोकर रखे दे वह सब डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला देंगे चम्मा चलाते हुए अब इसे पकने देंगे एक मिनट अब यहां पर हम स्वादा में सार नमक डालेंगे और बड़ी को शिक साथ हमें गुनने देंगे अब यहां पर एक चम्मच हल्दी पौडर और एक चम्मच धनिया पौडर गे डालेंगे अब यहां पर हम चार टामाटा लिये हैं उसे हम बारी बारी काट लिये हैं अब अब डालेंगे सब्जीयों पर अच्छी तरह से चम्मच चलाएंगे और यहां पर धाक देंगे 2 मिनाट तक पकने लेंगे पी टामाटर अच्छी तरह से पख गया है अब हम ग्रेवी के हिसाब से पानी डाल दियें एक गिलास अब इसे पोलेंगे अच्छी तरह से अच्छी तरह से अच्छा है यह पर इसे पोल कर देखना है और चम्मज भी चलाना है तो तीर मिनाट तक इसे पकने देना अच्छी तरह से हमें हलका ग्रेवी रखना है अब अपने हिसाब से इतना रह सकते हैं उतना पानी डाल सकते हैं हरी मिर्च हरी पत्ती धन्या और मेथी से बना है इसमें लाल मिर्च का प्रियोग हुआ ही नहीं है इसलिए पलार इसी तरह से दीख रहा है और यह रिजिनल कहा है सब्जी है इसलिए बहुत ही मिथी पत्ती है और हरी हरी धन्या पत्ती इसलिए सब्जी बहुत ही टेश्टी लगती है अब उपर से हम धन्या पत्ती डालेंगे और इसे ढग देंगे गेस आप कर दिये हैं यहां पर हमारा मिक्स सब्जी मूली भटा आलू बड़ी के यार हो गया है अब एक बार जरूर इसी तरह से बना कर देखिए आने बहुत ही टेश्टी लगती है ने मसाला नहीं डाला इसमें कोई से भी आप कर दो